Hello friends, welcome to another video. Friends, आज की इस वीडियो में हम एक इंटरेस्टिंग सा टॉपिक डिस्कस करेंगे जो टिकटॉक से रिलेटेड है। काफ़ी सारे फ्रेंड्स ने मुझसे ये क्वेश्चन किया है कि बाज़ औक़ात ये होता है कि जो हमारे फॉलोअर हैं वो कम होने लगते हैं, इसकी क्या रीज़न है? ये होता है कि हमारे फॉलोअर्स ज़्यादा होने के बजाय कम होने लगते हैं और बाज़ औक़ात हमें लाइक्स भी नहीं मिलते। तो फ्रेंड्स, इसकी दो रीज़न्स जो मेन या बेसिक रीज़न्स हैं, दो से तीन रीज़न वो मैं आपके साथ डिस्कस कर रहा हूँ। फर्स्ट रीज़न फ्रेंड्स ये है कि टिकटॉक में अगर आप अपने फॉलोअर्स इंक्रीज़ करना चाहते हैं तो इसकी एक सिंपल सी टिप्स है। सिंपल सी टिप्स ये है कि आप इस तरह करें, जो आप के फॉलोअर हैं उनको आप फॉलो बैक करें। फॉलो बैक करने के बाद तकरीबन आधे घंटे के बाद उन्हें दोबारा से अनफॉलो करें। इस तरह से जो आपके फॉलोअर हैं वो बूट के ज़रिए या टिकटॉक सॉफ्टवेयर के ज़रिए ज़्यादा होंगे। तो एक तो रीज़न ये होती है। तो लोग क्या करते हैं कि आपके चैनल को वो फॉलो तो कर लेते हैं अपने फॉलोअर इंक्रीज़ करने के लिए, लेकिन जब वो फॉलो बैक करते हैं तो बूट क्या करता है, उनके फॉलोअर्स ज़्यादा कर देता है और आपका जो फॉलोअर आ रहा है वो एक या दो दिन के बाद फिर अनफॉलो हो जाता है। सेकंड चीज़ मैं आपके साथ ये डिस्कस करना चाहता हूँ कि आपने क्या करना है, अगर आपने अपने लाइक्स और फॉलोअर्स आपने बरकरार रखने हैं तो डेली बेसिस पे आपने रोज़ाना कम से कम एक वीडियो पोस्ट करनी है। टिकटॉक क्या करता है कि अगर मैं आपका अकाउंट फॉलो करूं तो जब आपकी डेली की वीडियो है, एक वीडियो है, वो मेरे पास आती रहेगी। तो मकसद ये है कि टिकटॉक क्या करता है कि अगर आप किसी दिन वीडियो पोस्ट नहीं करते तो उसी दिन टिकटॉक आपकी जो पिछली वीडियो है वो वीडियोस आपके जो फॉलोअर है उनको दिखाता है। अब टिकटॉक सबसे पहले जो सॉफ्टवेयर यूज़ करता है उसके ज़रिए जो फॉलोअर होते हैं उन फॉलोअर की कम से कम तीन से चार वीडियोस दिन में टिकटॉक ने दिखानी होती है। फॉर एग्जांपल मेरा अकाउंट है, आपने फॉलो किया, फॉलो किया तो टिकटॉक क्या करेगा कि डेली की बेसिस पे मेरी कम से कम तीन वीडियोस आपको दिखाएगा। ऑटोमेटिकली तौर पे वो आपकी स्क्रीन पे शो होगी जब स्लाइड अप करेंगे आप किसी वीडियो को नेक्स्ट वीडियो देखने के लिए। तो इससे फॉलोअर क्या होता है, फॉलोअर इस चीज़ से उकता जाता है कि यार ये बंदा पोस्ट करना छोड़ गया या वीडियो बनाना छोड़ गया, इसकी वीडियो नहीं आ रही, फलां फलां फलां। दूसरी बात फ्रेंड्स, आपने ये चीज़ देखनी होगी कि जो जिस टॉपिक पे आप टिकटॉक वीडियो बना रहे हैं, फॉर एग्जांपल आप फ़नी टिकटॉक वीडियो बना रहे हैं तो आप उस टॉपिक से हट के कोई वीडियो अपनी टिकटॉक पे पोस्ट कर देते हैं या कोई और टॉपिक आप पिक कर लेते हैं, तो इससे भी जो आपका फॉलोअर है वो बेज़ार हो जाता है। तो टिकटॉक क्या करता है कि इस तरह की वीडियोस को फॉलोअर जो आपका, जिसने आपकी की एक अकाउंट फॉलो किया होता है, आपका जो फॉलोइंग होता है, उस फॉलोइंग को टिकटॉक क्या करता है, आपकी वीडियोस को वहाँ तक पोस्ट ही नहीं कर पाता। क्यों? टॉपिक भी एक मायने रखता है। दूसरा बात फ्रेंड्स ये होती है कि दूसरी बात ये है, आपने जब अपना अकाउंट बनाना है तो सिक्योरिटी आपने टाइट किस्म की, स्ट्रेंथ किस्म की देनी है। उससे क्या मुराद है? उससे यह मुराद ये है कि आपने अपने अकाउंट का यूज़र नेम चेंज करना है। जो टिकटॉक सिस्टम डिफ़ॉल्ट के तौर पे आपको यूज़र नेम दे रहा है, उसी यूज़र नेम को आपने चेंज करना है। सेकंड, आपने ईमेल एड्रेस ऐड करके वेरीफाई करना है। थर्ड, आपने अपना मोबाइल नंबर ऐड करके वेरीफाई करना है। फोर्थ, आपने पासवर्ड रखना है उसका टिकटॉक के अकाउंट का, जिस पे अकाउंट आपका बना हुआ है। जो फिफ्थ कंडीशन है वो ये है कि आपने अपनी बायोग्राफी या बायो में कम से कम सात से आठ सेंटेंसेस ज़रूर लिखने हैं। अगर आप ये पांच काम कर लेते हैं तो इससे जो आपका अकाउंट है ना वो सिर्फ स्ट्रॉन्ग होगा बल्कि हैकर्स से भी आपका अकाउंट महफूज रहेगा। ये चीज़ें मैं आपको प्रैक्टिकली तौर पे भी करके दिखाऊंगा। इससे रिलेटेड मैं एक पिछली वीडियो भी बना चुका हूँ। तो आप कोशिश ये करें कि जो आप वीडियो बना रहे हैं, जिस टॉपिक को आपने पिक किया हुआ है, उसी टॉपिक के अंदर रह के आप वीडियो बनाएं और कम से कम एक वीडियो तो ज़रूर अपलोड करें। टिकटॉक की एक नई जो एप्लीकेशन लॉन्च हुई है, उस एप्लीकेशन के बारे में भी आप जानते होंगे, उस एप्लीकेशन को भी आप यूज़ करें। तो उस एप्लीकेशन को यूज़ करते हुए भी आप अपने फॉलोअर्स को बरकरार रख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आप अपने टिकटॉक अकाउंट पे कोई भी ऐसी अनयूजुअल एक्टिविटीज़ ना करें जो मुख्तलिफ़ किस्म की वीडियोस के ज़रिए जो आपको बताया जाता है कि अपनी वीडियो को वायरल करने के लिए ये करें, वो करें, फलां करें, अपने फॉलोअर्स इंक्रीज़ करने के लिए किसी वेबसाइट पर अपना अकाउंट पोस्ट कर दें। ऐसी बहुत सारी एप्लीकेशंस हैं जो फॉलोअर टू फॉलोअर्स आपको देती है, यानी आप किसी का चैनल फॉलो करेंगे तो दूसरे आपका चैनल फॉलो करेंगे। फॉलोअर टू फॉलोअर इससे भी आपके अकाउंट पे इम्पैक्ट कर सकता है, पड़ सकता है। दूसरी बात यह है कि अपने अकाउंट को सेफ बनाने के लिए आपने टिकटॉक के जो रूल्स हैं उनको अच्छे तरीके से स्टडी करना है। उनमें से एक स्ट्रिक्ट रूल ये है कि आपने कोई भी गैर इखलाकी या सेक्सुअल से रिलेटेड किसी भी किस्म की कोई वीडियो आपने पोस्ट नहीं करनी। फॉर एग्ज़ाम्पल, आप शर्ट के बगैर हैं या आप किसी बच्चे की तस्वीर बना रहे हैं वो कमीज़ के बगैर है, इसी तरह की वीडियो आपने पोस्ट नहीं करनी क्योंकि ये गैर इखलाकी रवैये में आते हैं ये कंटेंट। इस चीज़ से आपने बचना है। दूसरी चीज़ ये है कि आपने अपनी वीडियोस के साथ किसी भी किस्म का कोई कॉन्टैक्ट नंबर पोस्ट नहीं करना।
हाँ, अगर आपका यूट्यूब चैनल है तो अलहदा से आपको यूट्यूब का एक टैब दिया हुआ है, उसके अंदर अपना चैनल ऐड करें। वीडियो में आप अपने यूट्यूब चैनल या किसी भी चीज़ के बारे में लास्ट में, फर्स्ट में बता सकते हैं। इवन के हैश टैग जहाँ पर आप टाइटल ऐड करते हैं वहाँ भी आप अपनी वीडियो का लिंक पोस्ट कर सकते हैं, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन कोई ऐसी गैर अखलाकी इसके एक्टिविटीज़ इसके अंदर शामिल न करें जिसके से बाद जिसके बाद आपके अकाउंट पर इम्पैक्ट पड़े। दूसरी बात यह है कि अगर एक आपके अकाउंट में कोई भी ऐसी जो मुश्किल पेश आ रही है जिसे आप सॉल्व नहीं कर सकते या टिकटॉक के टूल्स को यूज़ करते हुए आप उन वीडियोस को सॉल्व नहीं कर सकते या उस प्रॉब्लम को सॉल्व नहीं कर सकते, तो इसकी एक सिंपल सी लीगल ट्रिक है, वो मैं आपके साथ इसी वीडियो में शेयर करूंगा। इसके अलावा मैंने पिछली वीडियो में भी वो ट्रिक शेयर की थी और वो हंड्रेड परसेंट वर्किंग करती है। काफ़ी सारे लोगों के अकाउंट पे अकाउंट वार्निंग का ऑप्शन आया, किसी की वीडियो डिलीट नहीं होती थी, किसी का अकाउंट बैन हो गया था या किसी का अकाउंट ब्लॉक हो गया था। जो भी आपकी टिकटॉक अकाउंट से रिलेटेड जो भी चीज़ है वो तमाम की तमाम इस ट्रिक के ज़रिए लीगली तौर पर सॉल्व हो जाएगी। तो ट्रिक मैं आपको बताता हूँ और बाकायदा तौर पे मैं आपको एक बार फिर टिकटॉक पे वीडियो पोस्ट करने का तरीकाकार भी बताता हूँ और ये भी बताता हूँ कि आपने जो अपनी वीडियो है वो प्रॉपरली तौर पे किस तरह से पोस्ट करनी है। इसके अलावा इस टॉपिक पे पहले ऑलरेडी मैं दो वीडियोस बना चुका हूँ, आप वो भी देख सकते हैं। फ्रेंड्स, मैं आपके लिए जो वीडियोस बनाता हूँ वो पूरी छानबीन के बाद, मुकम्मल फिल्टराइजेशन के बाद ही बनाता हूँ। मेरा पर्पज़ हरगिज़ नहीं है कि मैं आपसे कोई व्यूज़ लूँ या आपसे कोई सब्सक्रिप्शन लूँ। देखें फ्रेंड्स, इखलाकी तौर पर किसी को गलत गाइड करना भी एक बहुत बड़ा गुनाह है किसी भी मज़हब में। तो मेरी कोशिश यही होती है कि मैं आपको, अपने फ्रेंड्स को, अपने प्यारे प्यारे भाइयों को, अपनी बहनों को जो भी इंफॉर्मेशन दूँ वो एक्चुअल हो और हंड्रेड परसेंट वर्किंग इंफॉर्मेशन हो। तो फ्रेंड्स, मेरी हौसला अफजाई करते रहें और मेरी वीडियोस में अगर किसी किस्म का कोई मसला हो तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ।
तो फ्रेंड्स, मैं अपने मोबाइल की मेन स्क्रीन पर आ गया हूँ। सबसे पहले हम यहाँ पर अपनी टिकटॉक एप्लीकेशन को ओपन कर लेते हैं। टिकटॉक एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद प्रोफाइल में चले जाते हैं। प्रोफाइल में चले जाने के बाद यहाँ पर ऊपर थ्री डॉट्स हैं, इसे टच कर लेते हैं। तो नीचे देखें सेटिंग ऐप प्राइवेसी का टैब है, इसे हम ओपन कर लेते हैं। फर्स्ट जो अकाउंट मैनेज अकाउंट का टैब है, इसे टच करके ओपन कर लेते हैं। यहाँ पर फ्रेंड्स देखें, आपकी अकाउंट की सिक्योरिटी के लिए या आपने अपने अकाउंट को सेफ सिक्योर बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ पर नंबर ऐड करना है। इसके बाद ईमेल आईडी ऐड करनी है। Then last में आपने यहाँ पर अपना एक पासवर्ड रखना है। बैक पे आ जाते हैं। बैक पे आ जाने के बाद अगर आपको टिकटॉक से कि किसी भी टूल से किसी भी किस्म का इशू है तो आपने क्या करना है कि आपने यहाँ पर नीचे देखें, नीचे रिपोर्ट आप प्रॉब्लम का टैब है, आपने उसे टच करना है। टच करने के बाद फ्रेंड्स आपको किसी भी किस्म का कोई इशू है उसी इशू को आपने पिक कर लेना है। यहाँ पर तकरीबन तमाम किस्म के इश्यूज़ आए हुए हैं। अगर आप आपका इशू इन इश्यूज़ से रिलेटेड नहीं है तो आप अदर वाले टैब को सिलेक्ट करके बाय टाइपिंग भी अपना इशू इनको बता सकते हैं। तो फॉर एग्ज़ाम्पल यहाँ पर अकाउंट एंड प्रोफाइल से रिलेटेड कोई इशू है तो हम इसे टच करेंगे। टच करने के बाद अकाउंट एंड प्रोफाइल से रिलेटेड जितने भी इश्यूज़ हैं यहाँ पर ओपन हो जाएंगे। लॉगिन से रिलेटेड इशू है, मैनेज अकाउंट से रिलेटेड इशू है, ईमेल एंड फ़ोन नंबर से रिलेटेड इशू है। तो लॉगिन अकाउंट से रिलेटेड इशू है तो यहाँ पर देखें सस्पेंडेड अकाउंट, सस्पेंडेड अकाउंट को हम टच करेंगे। टच करने के बाद यहाँ पर रिपोर्ट अ प्रॉब्लम, आपने जो भी टिकट यहाँ पर सपोर्ट टिकट ऐड करनी है तो आपने नो सेलेक्ट करना है, यस नहीं सेलेक्ट करना। फीडबैक में फ्रेंड्स यहाँ पर आपने नीड मोर हेल्प को टच करना है। नीड मोर हेल्प को टच करने के बाद आप यहाँ पर देखें कि एक यहाँ पर हमारे पास पेज शो होगा। तो इस पेज में हमने यहाँ पर अपना अकाउंट नम अकाउंट टाइप करना है, जो अकाउंट हमारा सस्पेंड हो गया है। सॉरी, मैं बैक पर आ गया हूँ। जो हमारा अकाउंट टिकटॉक में सस्पेंड हुआ उस अकाउंट का हम यहाँ पर यूज़र नेम देंगे। इसके बाद यस I have appealed, इसे हम टच कर देंगे। टच करने के बाद देखें suspended ban account can be appealed in the TikTok app, have you appealed this ban in TikTok app, yes मैं अपील कर चुका हूँ। सबमिट करेंगे। सबमिट करने के बाद तो जो हमारा अकाउंट है वो री ओपन हो जाएगा, यानी अनसस्पेंड हो जाएगा। तो इसी तरह से आपको कोई इशू है तो आप यहाँ से वो इशू पिक करके बाय टाइप भी आप उसे भेजेंगे तो टिकटॉक टीम आपसे 24 टू 24 टू 48 आवर्स के अंदर अंदर आपका जो इशू है या कोई प्रॉब्लम है वो सॉल्व कर देगी। इसके बाद फ्रेंड्स अगर इसके बाद फ्रेंड्स हम देखते हैं कि हम अपनी वीडियो को यहाँ पर किस तरह से वायरल कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर प्लस के साइन कुछ करता हूँ और एक वीडियो इस पर अपलोड करता हूँ, सिंपल सी वीडियो। तो यहाँ पर मैं कोई सा एक फ़ोटो पिक कर लेता हूँ, फ़ोटोज़ वाले टैब में आ जाता हूँ, ऑल पर टच करता हूँ, डाउनलोड वाले टैब में आ जाता हूँ। तो यहाँ से मैं ये इमेजेस सेलेक्ट कर लेता हूँ। ये देखिए, ये इमेजेस सेलेक्ट करने के बाद नेक्स्ट करता हूँ। नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पर मैं साउंड ऐड करूँगा। तो यहाँ पर मैं, चूँकि मेरी एक इस्लामी वीडियो है तो मैं इस पर इस्लामिक साउंड ही सर्च करूँगा। तो यहाँ से मैं ये वाली नात सर्च कर लेता हूँ। तो सर्च करने के बाद ये वाली जो नात है इसको मैं अप्लाई कर देता हूँ डाउनलोड करने के बाद। ये देखें ये डाउनलोड हो रही है।
मैंने यहाँ पर बेसिक सेटिंग्स कर दी हैं। इसके बाद मैं नेक्स्ट के टैब को टच करके नेक्स्ट करूँगा तो यहाँ पर जो ट्रिक हमने यूज़ करनी है वो यहाँ पर describe your post and hashtag. हमने यहाँ पर परफेक्टली और मुकम्मल किस्म के जो मोस्ट पॉपुलर हैशटैग हैं वही हमने यहाँ पर ऐड करने हैं और मैक्सिमम यहाँ पर हमने हैशटैग्स ऐड करने हैं। तो इसका तरीक़ाकार क्या है कि हम यहाँ पर अपने क्रोम ब्राउज़र को ओपन करेंगे। क्रोम ब्राउज़र को ओपन करने के बाद यहाँ पर हम लिखेंगे जनरेट हैशटैग फॉर टिकटॉक, तो इसे हम सर्च कर लेंगे। तो सर्च करने के बाद यहाँ पर देखें, I think कि जो नंबर टू पे साइट है H dot B D I R dot in, तो ये दी बेस्ट साइट है फॉर क्रिएटिंग परफेक्ट हैशटैग, यानी ज़बरदस्त किस्म के हैशटैग जो 2022 के ज़बरदस्त किस्म के हैशटैग जनरेट होते हैं, ये साइट उनको जनरेट करती है। टच करके हम इसे ओपन करेंगे। अब आपने ये देखना है कि आपकी वीडियो किस टॉपिक से रिलेटेड है। मेरी एक इस्लामिक वीडियो है तो यहाँ पर मैं इस्लामिक का वर्ड भी लिख सकता हूँ, नात भी लिख सकता हूँ, इवन कुछ भी लिख सकता हूँ। तो यहाँ पर मैं इस्लामिक इस्लामिक लिखने के बाद इसे सर्च करता हूँ। सर्च करने के बाद यहाँ पर देखें नीचे काफ़ी सारे हैश टैग यहाँ पर जनरेट हो गए हैं। तो आपने क्या करना है कि फ़र्स्ट वाला कॉपी कर लेना है। जस्ट कॉपी के बटन को टच करना है। टच करने के बाद बैक पे अपनी वीडियो पे आ जाना है। यहाँ पर आपने पेस्ट कर देने हैं। तो ये देखें कि हमारी जो करेक्टर की लिमिट थी वो डेढ़ सौ वर्ड्स थी, तो हम इस हैश टैग को मज़ीद यहाँ से ख़त्म कर देते हैं ताकि जो हमारी लिमिट है वो पूरी हो जाए। यहाँ पर देखें फ्रेंड्स, यहाँ तक हमारे हैश टैग्स कंप्लीट हो गए। पोस्ट करना है वीडियो को। पोस्ट करने के बाद आप देखेंगे कि पोस्टिंग के बाद जो आपके व्यूज़ हैं वो तेज़ी से यहाँ पर इंक्रीज़ होना शुरू हो जाएंगे आपकी प्रोफाइल में वीडियो अपलोड करने के फ़ौरन बाद।